प्रभाद बच्चों, कैसी हो आप सब? आश्या आप सब स्वस्थों आज हम इंदी बंड माला के स्वरों में से दो स्वर और लिखना सिखेंगे पहले हम उनको पढ़ेंगे अ अनार अ अनार आ आम आ आम शुरू करते हैं लिखना जैसे कि आप सब जानते हो आपने इन दो लाइनों में ही लिखना है सबसे पहले हमने थ्री बनाना है ऐसे फिर इस कर्व को थोड़ा उपर लेके गए और छोड़ देना फिर यहाँ बीच में से छोटी सी स्लिपिंग नाइन बनानी है फिर यहाँ उपर से एक स्टेंडिंग नाइन और इसी लाइन के उपर ऐसे हम छोटी सी लाइन और बनाएंगे तो यह क्या बन गया अब अनार एक बर फिर से दिखते हैं सबसे पहले हमने थ्री बनाया थ्री बनाके इस कर्फ को थोड़ा से उपर लेके जाना है ठीक है फिर स्लिपिंग लाइन फिर वन स्टेंडिंग लाइन ऐसे बनानी है और फिर यहाँ पर एक छोटी सी स्लिपिंग नाइन बना देनी है तो यह क्या बन गया अ अनार आगे है आ आम आ आम भी बिल्कुल वैसे ही है सबसे पहले हम 3 बनाएंगे कर्व कूप पर लेके चोड़ दिया स्लिपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन ठीक है यह क्या बन गया अ अ बन गया न ऐसे पूरा अब अ के साथ ही हमने एक और स्टैंडिंग लाइन ऐसे लगा दे लिए तो यह क्या बन जाएगा अ आम एक बर फिर से बनाते हैं 3 बनाके कर्व लेके गए उपर चोड़ देना है स्लिपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन लगाके यहाँ उपर फिर से स्लिपिंग लाइन लगाई तो यह क्या बन गया अ अनार अब इसके साथ हमें को और वन नैसे स्टैंडिंग लाइन लगा देंगे तो यह क्या बन जाएगा आ आम ठीक है बच्चों तो अब आपने घर पे भी अ से अनार और आ से आम का इसी तरह अभ्यास करना है भन्यवाद